ओम श्री गणेशाय नमः। मित्रों, मैं राघव राम मिश्रा आप लोगों का अपने इस यूट्यूब चैनल पर एक बार पुनः स्वागत करता हूँ। आज हम बात करने वाले हैं सिंह राशि के वर्ष 2023 के जनवरी महीने के बारे में। सिंह राशि वालों का जनवरी का महीना कैसा जाएगा, इनके संतान का कैसा सुख प्राप्त होगा, इनके रोग शत्रु कैसे रहेंगे, इनकी भाग दौड़ कैसी रहेगी और इनका मान सम्मान कैसा रहेगा। तो अब चूँकि वर्ष के प्रारंभ में सिंह राशि का स्वामी सूर्य आपके संतान घर में बैठा हुआ है, वहाँ पर बुद्धादित्य योग बन रहा है। इस महीने में आपके संतान को कोई शुभ समाचार प्राप्त होगा जिससे कि आप बहुत प्रसन्न होंगे। दूसरा, आप अगर कोई नया कार्य करने का प्रयास करने जा रहे हैं तो आपको 17 जनवरी से आपको, चूँकि 17 जनवरी 2023 को शनि कुंभ राशि में आ रहा है और वो आपके राशि को देख रहा है, इसलिए व्यापार बिजनेस से संबंधित अगर कोई कार्य आप करना चाहते हैं तो आप 17 जनवरी से प्रारंभ कर दीजिए। 14 जनवरी को आपके राशि का स्वामी सूर्य मकर राशि में प्रवेश कर रहा है, इसलिए यह आपके लिए बहुत अच्छा है। आपके रोग शत्रु कर्ज में कमी आएगी, स्वास्थ्य में सुधार होगा, परंतु आपको अपने खान पान पर इस महीने विशेष ध्यान रखना चाहिए। अब चूँकि आपके धन भाव का स्वामी बुध आपके पंचम घर में पूरे महीने रहने वाला है, इसलिए आपके संतान अगर कोई पढ़ाई लिखाई किसी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो उनको शुभ समाचार प्राप्त हो सकता है। साथ ही साथ आपके पराक्रम घर का स्वामी शुक्र इस समय आपके रोग शत्रु कर्ज में बैठा हुआ है, इसलिए किसी के बहकावे में, किसी के कहने पर आप किसी से विवाद ना करें, यह आपके लिए बहुत शुभ रहेगा। अब चूँकि 7 जनवरी 2023 को से लेकर 8 जनवरी 2023 को आप यदि कोई यात्रा का प्रोग्राम बना रहे हैं तो यात्रा बहुत अच्छी तरह सोच समझ कर बनाइए। यात्रा के दौरान आपको किसी बात से बेवजह विवाद नहीं करना चाहिए। अगर आप धार्मिक यात्रा करते हैं तो ये बहुत अच्छा रहेगा। धार्मिक यात्रा के दौरान आप किसी विद्वान व्यक्ति या धार्मिक व्यक्ति से ना उलझें तो बहुत उत्तम रहेगा।
अब 21 जनवरी 2023 को आपको अचानक लाभ होने का योग बता रहा है, लेकिन आप अपने गुप्त बात किसी को कदापि ना बताएँ। 25 जनवरी 2023 को अचानक किसी से विवाद, झगड़े, झंझट की समस्या सामने आ सकती है, जिससे कि आप अचानक आए विवाद से घबरा सकते हैं। लेकिन आप अपने धैर्य को बनाए रखिए, घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है और जहाँ तक हो सके विवाद से बचने का प्रयास करें। कोई आशंका आपको बार बार परेशान कर सकती है। 22 जनवरी 2023 को शुक्र आपके व्यापार बिजनेस के घर में आ रहा है। यह आपके लिए अति उत्तम रहेगा। आपका व्यापार बिजनेस से संबंधित कोई काम है तो वह आपको गति देगा। आप धीरे धीरे आगे बढ़ना चाहिए और जहाँ तक हो सके आप इस दौरान किसी से व्यापार बिजनेस के दौरान झगड़ा लड़ाई ना करें। और चूँकि आपके इस समय दसम घर में मंगल चल रहा है, जो आपके मान सम्मान में वृद्धि करने वाला है, आप अपने धैर्य का परिचय दीजिए और धीरे धीरे जो काम आप करेंगे उसमें आपको सफलता अवश्य मिलेगा। आपको इस महीने अपने जीवन साथी के स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखना चाहिए। तो मित्रों, मैंने आज आप लोगों को सिंह राशि के जनवरी के महीने के बारे में जो बताया है, मुझे आशा है कि आपको मेरा ये वीडियो अवश्य पसंद आएगा। अगर मेरा ये वीडियो आपको पसंद आता है और आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सब्सक्राइब करना मत भूलिए। नमस्कार।